Hello student, welcome to our online platform. दोस्तों, आज हम राजस्थान हिस्ट्री में एक टॉपिक है चित्तौड़ के साके। इस टॉपिक से कई बार राजस्थान हिस्ट्री में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चित्तौड़ में कितने साके हुए हैं और कौन-कौन से साके की क्या-क्या महत्वपूर्ण बातें हैं, इन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए, आज का जो टॉपिक है वह है राजस्थान का इतिहास और टॉपिक का नाम है चित्तौड़ के साके। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं चित्तौड़ का पहला साका कब हुआ। तो पहला साका सन 1303 ईस्वी में हुआ था। पहला साका कब हुआ? सन 1303 ईस्वी में। अगर डेट पूछे तो 26 अगस्त 1303 ईस्वी को चित्तौड़ का पहला साका हुआ था। 26 अगस्त 1303 ईस्वी को चित्तौड़ का पहला साका हुआ था। और उस समय आक्रमणकारी कौन था? तो आक्रमणकारी था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था और उस आक्रमण के फलस्वरूप पहला साका हुआ था। क्या क्या घटनाएँ घटी? देखिए, अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया। किले की रक्षा करने के लिए रानी पद्मिनी और अन्य महिलाओं ने जौहर, जौहर का मतलब होता है कि आग जलाकर, एक बड़े कुंड में आग जलाकर और सभी जो महिलाएं थीं उन्होंने आत्मदाह कर लिया था। पुरुषों ने भी बहादुरी से युद्ध किया किले की रक्षा के लिए और रावल रतन सिंह ने गोरा बादल के साथ केसरिया किया और वीरगति को क्या हुए प्राप्त हुए, लड़, लड़ते हुए क्या हो गए थे, मारे गए थे। तो रावल रतन सिंह के सेनापति थे गोरा बादल, वह भी इस युद्ध में मारे गए थे और रावल रतन सिंह स्वयं भी इस युद्ध में मारे गए थे। तो इस आ, साके में रानी पद्मिनी ने जितनी भी महिलाएं थीं उन सभी के साथ क्या किया था, जौहर किया था। इसका परिणाम क्या निकला? देखिए, चित्तौड़ का किला खिलजी के कब्जे में आ गया और यह घटना राजपूतों के बलिदान और वीरता का प्रतीक मानी जाती है। रानी पद्मिनी की कहानी ने भारतीय इतिहास में एक अमर छाप छोड़ी है। देखिए, यह अपने आप में एक महत्वपूर्ण घटना है कि भाई इस तरह से अपने जो सतीत्व धर्म है उसको बचाने के लिए पद्मिनी ने क्या किया था, जौहर किया था। अलाउद्दीन खिलजी ने दुर्ग का कार्यभार अपने पुत्र खिज्र खां को सौंपा था और इसका नाम बदलकर रख दिया था खिजराबाद। देखिए, ये क्वेश्चन जो है वो परीक्षा में बहुत पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 ईस्वी में राजस्थान अभियान के तहत चित्तौड़ का नाम बदलकर क्या रखा था, तो चित्तौड़ का नाम बदलकर रखा था खिजराबाद। इसे चित्तौड़ का प्रथम साका कहते हैं और इस युद्ध का वर्णन हमें अमीर खुसरो एक लेखक हैं, उनके ग्रंथ तारीख ए अलाई में मिलता है। तो कौन से ग्रंथ में मिलता है? तारीख ए अलाई में। तो चित्तौड़ का पहला साका कब हुआ है? 26 अगस्त 1303 ईस्वी को। आक्रमणकारी कौन है? अलाउद्दीन खिलजी है। इसमें क्या हुआ? रावल रतन सिंह हार जाते हैं, गोरा बादल वीरगति को प्राप्त होते हैं, रावल रतन सिंह भी वीरगति को प्राप्त होते हैं, रानी पद्मिनी अन्य रानियों के साथ जौहर करती है और अलाउद्दीन खिलजी किले को जीतने के बाद अपने पुत्र खिज्र खां को सौंप कर जाता है और इसका नाम रखता है खिजराबाद। और इसे चित्तौड़ का पहला साका भी कहते हैं और इसका वर्णन हमें तारीख अलाई मिलता है, जो किसने लिखी है? अमीर खुसरो ने यह पुस्तक लिखी है।
अब हम बात करते हैं चित्तौड़ का दूसरा साका। चित्तौड़ का दूसरा साका कब हुआ है? चित्तौड़ का दूसरा साका हुआ है 1535 ईस्वी में। कब हुआ है? 1535 ईस्वी में। अगर इसकी डेट पूछे कि इसकी डेट कितनी है, तो इसकी डेट है 8 मार्च 1535 ईस्वी को चित्तौड़ का दूसरा साका हुआ है। और आक्रमणकारी कौन था? तो देखिए गुजरात के शासक बहादुर शाह का सेनापति रूमी खान का चित्तौड़ पर आक्रमण हुआ और उस समय चित्तौड़ के महाराणा कौन थे? विक्रमादित्य थे। कौन थे? विक्रमादित्य थे। तो ये भी पूछा जा सकता है कि जब बहादुर शाह ने, गुजरात के शासक बहादुर शाह ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था तो उस समय चित्तौड़ के महाराणा कौन थे? तो चित्तौड़ के राजा या महाराणा थे विक्रमादित्य। क्या घटनाएँ घटी? चित्तौड़ के महाराणा आक्रमण के समय अल्प आयु के थे, यानी इनकी उम्र क्या थी? कम थी। तो इनकी माँ थी महारानी कर्मावती ने महाराणा विक्रमादित्य और उसके छोटे भाई उदय सिंह को उनके ननिहाल कहाँ भेज दिया था? बूंदी भेज दिया था। तो इनका ननिहाल कहाँ था? बूंदी था। और 8 मार्च 1535 को हाड़ी रानी कर्मावती व महाराणा विक्रमादित्य की रानी जवाहर बाई के नेतृत्व में चित्तौड़ का दूसरा जौहर हुआ था। तो चित्तौड़ का दूसरा जो किसके नेतृत्व में हुआ? हाड़ी रानी कर्मावती और जवाहर बाई के नेतृत्व में हुआ था 8 मार्च 1535 को। चित्तौड़ के द्वितीय साके में ही रानी कर्मावती ने हुमायूं को राखी भेजी थी और हुमायूं के आने से पहले ही यह क्या हो गया था? साका हो गया था। तो हुमायूं ने पहले तो राखी को स्वीकार करने से मना कर दिया था, लेकिन वह रक्षा के लिए आया था कि भाई राखी भेजी है तो हम रक्षा करेंगे, लेकिन उसके आने से पहले ही यह साका हो गया था। तो चित्तौड़ का दूसरा साका कब हुआ है? 8 मार्च 1535 ईस्वी को। और किसने किया था आक्रमण? गुजरात के शासक बहादुर शाह ने किया था, इसके सेनापति रूमी खान ने किया था। और उस समय चित्तौड़ के राजा कौन थे? विक्रमादित्य थे। और जो जौहर किया था वो रानी कर्मावती के नेतृत्व में जौहर किया गया था। और इसी घटना के दौरान हुमायूं को राखी भेजी गई थी, लेकिन हुमायूं का राखी आने से पहले ही क्या हो गया था? जौहर हो गया था। इसी युद्ध में प्रतापगढ़ के रावत बाग सिंह के नेतृत्व में राजपूत सैनिकों ने केसरिया किया। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसके नेतृत्व में जब गुजरात के शासक बहादुर शाह का आक्रमण हुआ था तो किसके नेतृत्व में राजपूत सैनिकों ने केसरिया किया था? रावत बाग सिंह के नेतृत्व में राजपूतों ने केसरिया किया था। और रावत बाग सिंह इस युद्ध में क्या हुए थे? वीरगति को प्राप्त हुए थे। इस युद्ध की जानकारी हमें श्यामलदास के ग्रंथ वीर विनोद में मिलती है। किसमें मिलती है? वीर विनोद में। तो देखिए एक क्वेश्चन तो ये भी हो जाता है कि वीर विनोद की रचना किसने की है? कवि श्यामलदास ने वीर विनोद की रचना की है। परिणाम <clears throat> परिणाम क्या हुआ? गुजरात के शासक बहादुर शाह का चित्तौड़गढ़ पर किले पर क्या हो गया? कब्जा हो गया और हाड़ी रानी जो थी वो हार गई थी और उन्होंने क्या किया था? जौहर किया था। आगे हम बात करें चित्तौड़ के तीसरे साके के बारे में जो पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ है। अगर समय पूछे तो 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी को हुआ था और आक्रमणकारी कौन था? आक्रमणकारी था अकबर। इसमें क्या क्या घटनाएँ घटी? पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में अकबर ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया। उस समय चित्तौड़ के महाराणा उदय सिंह थे। तो उस समय राजा कौन थे? उदय सिंह थे। महाराणा उदय सिंह ने जयमल राठौड़ को चित्तौड़ किले का भार छोड़कर स्वयं गोगुंदा की पहाड़ी में चले गए थे। जयमल राठौड़ व पत्ता सिसोदिया महाराणा उदय सिंह के क्या थे? सेनापति थे। तो ये जो थे दोनों जयमल राठौड़ और पत्ता सिसोदिया, इन्होंने अपने सेनापति धर्म का पालन किया और इस युद्ध में लड़ाई करते हुए दोनों क्या हो गए थे, मारे गए थे। तो 25 फरवरी अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में जयमल राठौड़ व पत्ता सिसोदिया के नेतृत्व में क्या हुआ था, केसरिया हुआ था। और जयमल राठौड़ और पत्ता सिसोदिया की लड़ाई से अकबर इतना प्रभावित हुआ था कि उसने आगरा के किले में इन दोनों की क्या लगाई थी, मूर्तियां लगवाई थी। तो अगर हम इसके डेट के बारे में पूछें तो डेट क्या है, 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ। आगे हम बात करें कि पत्ता सिसोदिया की रानी फूल कंवर के नेतृत्व में स्त्रियों ने चित्तौड़ का तीसरा जौहर किया था। देखिए, पहला रानी पद्मावती, दूसरा रानी कर्मावती और तीसरा जो है जौहर किसके नेतृत्व में किया गया है, तीसरा जौहर किया गया रानी फूल फूल कंवर के नेतृत्व में किया गया था। इसी युद्ध में कल्लाजी राठौड़ दूल्हे के वेश में युद्ध करते हुए मारे गए थे। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि कौन से युद्ध में कल्लाजी राठौड़ है वह दूल्हे के युद्ध में मारे गए थे, दूल्हे के वेश में मारे गए थे। तो वह है जो अकबर का चित्तौड़गढ़ अभियान हुआ था पंद्रह सौ अड़सठ में, उसी युद्ध में कल्लाजी राठौड़ दूल्हे के वेश में मारे गए थे। चित्तौड़ किले में जयमल राठौड़ व कल्ला राठौड़ की छतरियां बनी हुई हैं। तो और चित्तौड़ के अंतिम दरवाजे रामपोल के सामने पत्ता सिसोदिया का स्मारक बना हुआ है। तो जयमल राठौड़ और कल्लाजी राठौड़ की छतरियां कहाँ पर हैं, चित्तौड़ के किले में। और कौन से दरवाजे के पास स्मारक बना हुआ है पत्ता सिसोदिया का, तो वो बना हुआ है रामपोल गेट के पास। कौन से गेट के पास, रामपोल गेट के पास। इस युद्ध के बाद अकबर ने चित्तौड़ में कत्लेआम का आदेश दिया, जिसमें तीस हजार बेगुनाह ना-, नागरिक मारे गए। तो आप देख सकते हो कि भाई अकबर ने भी बहुत सारे बेगुनाह नागरिकों को मारा गया था। किताबों में जो पढ़ाया जाता है अकबर महान, उसे महानता की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता, क्योंकि अकबर ने भी बहुत बहुत सारे कार्य किए हैं जो उस समय आवश्यक नहीं थे। देखिए यहाँ युद्ध जीतने के बाद भी उसने कत्लेआम करवा दिया, तो ये कोई न्याय संगत बात नहीं होती। इसका परिणाम क्या निकला, इस युद्ध में के बाद अकबर ने चित्तौड़ का किला आसफ खां को सौंपा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है कि किसको सौंपा, ये आसफ खां को सौंपा। और आसफ खां को सौंप कर वो कहाँ चला गया, अजमेर चला गया। चित्तौड़ के तीसरे किले का वर्णन अबुल फजल के प्रसिद्ध ग्रंथ अकबरनामा में मिलता है। किसमें मिलता है, अकबरनामा में मिलता है। तो इस तरह से जो भी चित्तौड़ के तीनों साके थे उन सभी के बारे में हम चर्चा की। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग करते रहें और अन्य क्लासेस को देखते रहें। नमस्कार, धन्यवाद।